सो, मेरे पास कुछ अपडेट्स हैं hawkeye की सीरीज से रिलेटेड। तो फर्स्ट ऑफ ऑल एक अपडेट है कि उसमें जो एक ईस्टर एग था वो mcu के जो avengers एक्सपेंशन का था वो था मोरिया ब्रेडेन का, जब वो हमारी Kate Bishop अपने आंट के घर जाने के लिए नंबर देखती है तो सिक्स डी ऐसे ये पता करती है कि भाई उस सिक्स डी पे जब हम घंटी बजाएंगे तब उनके घर घंटी बजेगी, कुछ ऐसे था। और जो अब और अपडेट है इससे रिलेटेड वो ये है कि जो ये hawkeye की सीरीज़ है इसे बॉयकॉट किया जा रहा है। क्यों कि मतलब ये जो भी लोग हैं वो hawkeye की सीरीज़ नहीं देख रहे, उसे डिसलाइक दिया जा रहा है ये सब। इसके पीछे क्या कारण है? इसके पीछे का कारण ये है कि hawkeye की जो एक पहले कोई कॉमिक आई थी उसमें जो एक तरह से एक ये यूज़ किया था कि एक डिज़ाइन यूज़ किया था, वो जिस आर्टिस्ट ने यूज़ किया था उसको ना कोई मनी दिए बिना किसी चीज़ के ये एक नया पोस्टर बना दिया गया जो कि hawkeye की सीरीज़ का है, मतलब वो उसी से इंस्पायर्ड है। और, और जो वो आर्टिस्ट था उसको मतलब थोड़ा सा मतलब उसके साथ देने के चक्कर में लोग ये hawkeye की सीरीज़ को डिसलाइक कर रहे हैं, उसे नापसंद कर रहे हैं, उसे बॉयकॉट कर रहे हैं और ये चाह रहे हैं कि कोई hawkeye की सीरीज़ ना देखे। तो अभी इसमें एक तरह से ये कहा जा रहा है कि don't feel rewarding Disney for being stingy, मतलब कि जो डिज्नी है उसे बोला है कि तुम इसे रिवॉर्ड मत समझो, कि ये जो है इसे रिवॉर्ड मत समझो। अच्छा, अब हम आगे आते हैं। तो hailee steinfeld जो है, जो कि एक तरह से हमारी Kate Bishop का रोल प्ले करती हैं hawkeye की सीरीज़ में, तो उन्होंने एक हार्ट फेल्ट मैसेज दिया है अपने इंस्टाग्राम पे और ग्रेटिट्यूड, मतलब ग्रेटिट्यूड दिखाते हुए कि भाई भगवान ने जो दिया उस पर खुश होते हुए ये कहा है कि hawkeye का जो प्रीमियर था उसमें बहुत मतलब जो उसकी फर्स्ट इमेज थी, फर्स्ट डे जो था फिल्मिंग का, उसमें वो रुक ही नहीं पाई थी उसे, उसके कि वो hawkeye को देख पाएंगी और hawkeye के बारे में और जान पाएंगी इन सब के लिए। मतलब hawkeye की सीरीज़ को मतलब जब उन्होंने देख, देखने के लिए जब वो प्रीमियर पे गई तो वो रुक नहीं पा रही थी। और ये, ये तो छोटा मोटा है, लेकिन जो लास्ट है वो सबसे इम्पोर्टेंट है। जो Paul rudd है वो hawkeye की सीरीज़ में दिख सकते हैं, मतलब जो हमारे एंट मैन का रोल प्ले करते हैं marvel सिनेमैटिक यूनिवर्स में, वो hawkeye की सीरीज़ में दिख सकते हैं अगर जो डायरेक्टर चाहते हैं वो पूरा हो सके तो। मतलब डायरेक्टर जो थे इसके hawkeye series के, वो चाहते थे कि भाई ये होका, ये Paul rudd का जो कैरेक्टर है वो हमें इस सीरीज़ में भी देखने को मिले, लेकिन अब ऐसा नहीं हो सकता क्योंकि डायरेक्टर को मतलब जो वो चाहते थे वो पूरा नहीं हो सका, कुछ ऐसे इश्यू होगा, अब हमें वो नहीं पता। लेकिन जो अब लास्ट है वो बताया गया है वापस hailee steinfeld ने कि जो Kate Bishop है वो थैनोस का जो snap था उसे सरवाइव कर गई थी। मतलब वो जो hawkeye की सीरीज़ के दो साल पहले, मतलब आप engame के इवेंट्स में, मतलब infinity war के इवेंट्स में जो hailee steinfeld थी वो ज़िंदा थी, वो शिकार नहीं हुई थी snap का। ये ही वो सब अपडेट्स थी जो मुझे आपको इस वीडियो में देनी थी। होप करता हूँ मैं कि आपको ये वीडियो पसंद आ गई हो। मैंने कई सारी अपडेट्स दी है इस वीडियो में hawkeye से रिलेटेड। आप Like कर सकते हैं, share कर सकते हैं, इस वीडियो को Subscribe कर सकते हैं। मैं मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। और इससे रिलेटेड कोई अप, नई अपडेट आएगी marvel डीसी किसी से भी रिलेटेड की की से रिलेटेड कोई नर्डी न्यूज़ मुझे मिलेगी, कुछ भी मुझे ऐसा पता चलेगा तो मैं आपको तुरंत सूचित करूँगा।